साथियों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में आज हम सीखेंगे Events फाइल सिस्टम को कि हमने किन्हीं भी फाइलों को मूव कराना है, कॉपी कराना है या कोई Other एक्शन कराना है, चाहे वो हमारी एक्सेल की फाइल हो या कोई टेक्स्ट फाइल हो, तो हम किस प्रकार कराएंगे ये जानेंगे प्रैक्टिकली। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम user form, file and folder handling और Events तीनों को साथ लेके चलेंगे, लेकिन यहाँ से मैं user form को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि user form को हम पहले ही काफ़ी समझा चुके हैं। अब ज़्यादा यूज़ करेंगे तो हमारा समय ही व्यर्थ होगा, तो इसलिए फाइल एंड फोल्डर हैंडलिंग और Events को हम आपको समझाते हैं। फाइल एंड फोल्डर हैंडलिंग के लिए देखो, सबसे पहले तो हम चले जाते हैं डेवलपर के अंदर, ठीक है, विजुअल बेसिक के अंदर आ गए। यहाँ पे हमने Events देखने हैं और फाइल एंड फोल्डर को हैंडल करना है। तो कैसे हैंडल करेंगे फाइलों को, उसके लिए हम ऑब्जेक्ट विंडो के अंदर चले जाएंगे। लेकिन यदि आप ऑब्जेक्ट विंडो को पहली बार चला रहे हैं तो हो सकता है फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पे ना मिले। उसके लिए हम जाएंगे टूल्स के अंदर, टूल्स में रेफरेंस के अंदर चले जाएंगे और रेफरेंस के अंदर आपको यहाँ पे मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट ऑब्जेक्ट रन टाइम, जो कि यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो आप यहाँ पे नीचे चले जाए। लास्ट में जहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट के ऑप्शन स्टार्ट होंगे, देखो एम के स्टार्ट हो गए ना, इसमें हम फाइंड करेंगे, ढूंढते चले जाएंगे माइक्रोसॉफ्ट का। यहाँ पे देखो ये आ गया माइक्रोसॉफ्ट स्क्रिप्टिंग रन टाइम, ये ले लेंगे हम और इसको हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। चेक करके कर देंगे इसको यहाँ से ओके। उसके बाद जब आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट ब्राउज़र के अंदर जाएंगे, इस विंडो को भी थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, आराम से पूरी तरह से आपको सब कुछ नज़र आएगा। इस ऑब्जेक्ट विंडो के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे इधर हमने लाइब्रेरीज़ के अंदर से सबसे पहले चुन लेना है स्क्रिप्टिंग, क्योंकि स्क्रिप्टिंग के अंदर मिलेगा, और यहाँ पे हमारे पास मिलेगा फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट। यदि आपको ऐसे नहीं मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा है, तो आप यहाँ पे टाइप करके उसको सर्च कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, या सीधा यहाँ पे फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे तो इसके राइट साइड में जितने भी इसके मेथड होंगे, जितने मेंबर हैं इसके, वो सारे मेंबर्स यहाँ पे नज़र आएंगे। यहाँ पे देखो दो तरीके के मेंबर आपको नज़र आ रहे हैं, एक तो जो ग्रीन कलर के आपको दिख रहे हैं आइकन और एक इस तरह का आइकन दिख रहा है। जो ये आइकन है ये सारे मेथड है और ये वाले होते हैं प्रॉपर्टीज़। तो जो फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट क्लास है, ये क्लास हमारे फाइल और फोल्डर में काफ़ी मदद करती है। इसके बहुत सारे मेंबर्स हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये हमारे बहुत यूज़ के। मैं आपको सीधे सीधे बताऊं कि जो फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी बहुत पावरफुल और बड़े काम की है।
ये बेसिकली हर चीज़ में मदद करती है। जैसे सबसे पहले आपको नज़र आ रहा है बिल्ड पाथ, यानी हमने कोई पाथ बनाना है, मतलब कोई फोल्डर क्रिएट करना है, कोई फाइल कॉपी करनी है, कोई फोल्डर कॉपी करना है या क्रिएट फोल्डर। इसी प्रकार आप देखते जाओगे delete file, delete folder, folder exist, file exist. तो इस प्रकार से यहाँ पे बहुत सारे मेथड हैं, बहुत सारे। तो कोशिश करूँगा मैं यहाँ पे लगभग ये हम क्लियर करें, सारे कवर करने की कोशिश करेंगे। एग्जाम्पल मैं बाद में बताऊंगा, पहले हम किस प्रकार से काम करते हैं, कैसे हमको इनको कॉल करा सकते हैं, वो सारा जानेंगे। तो उसके लिए चले जाते हैं हम वर्कबुक के अंदर, ठीक है। आपने देखा होगा इससे पहले हमने मॉड्यूल इंसर्ट किया था, मॉड्यूल में कोड लिख रहे थे, लेकिन यहाँ पे हम जानेंगे दिस वर्कबुक के अंदर और सीट्स के अंदर, दोनों का फ़र्क भी मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। सबसे पहले दिस वर्कबुक पे चलते हैं, कोई भी एक सब रूटीन बना लेते हैं हम। जैसे कि हम एक लिखता हूँ, मैं यहाँ पे कोई भी नाम डाल देता हूँ। मैं आपको फाइल सिस्टम के बारे में बता रहा हूँ, तो यहाँ पे नाम डाल देंगे हम फाइल सिस्टम, राइट। अब सबसे पहले इसके लिए हमको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। उसके लिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ dim a as script dot file system object. तो हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है। इस ऑब्जेक्ट को हम अगर इस प्रकार से कि भाई a as scripting dot file system object ना लिख करके यदि हम यहाँ पे डायरेक्ट लिखें dim a as file system object, तब भी ये सही रहेगा। आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं, दोनों का एक ही मतलब है। मैंने स्क्रिप्टिंग इसलिए लिखा था ताकि पता चल जाए कि जैसे हमने ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ से आपने देखा था, मैंने लिया था, सबसे पहले स्क्रिप्टिंग सेलेक्ट किया और फिर हम चले गए थे फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट के अंदर। तो इसी सिस्टम के हिसाब से, ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, मैंने स्क्रिप्टिंग लिया था, राइट। वापस चलते हैं वर्कबुक के अंदर। हम कोई भी एक रख सकते हैं, दोनों सेम है, वही काम करेंगे। एक को मैं यहाँ से बेशक कमेंट कर देता हूँ या डिलीट कर देता हूँ, और फिर हम यहाँ पे टाइप करते हैं ए और डॉट। जैसे हम डॉट प्रेस करेंगे तो आप देखोगे सारे मेंबर्स यहाँ पे इसके फाइल सिस्टम ऑब्जेक्ट के यहाँ पे आपको नज़र आएंगे। आपने फाइल डिलीट करनी है, कॉपी करनी है, क्रिएट करनी है, वो सब यहाँ से ले सकते हैं।
और उन सबको हमने अलग तरीके से काम कराना है, कुछ Events के साथ कराना है। तो यहाँ पे देखो Events भी आपको नज़र आएंगे। हमने जैसे ही मैं यहाँ से मैंने वर्कबुक ले रखा है, मैं इसको तो डिलीट करता हूँ और यहाँ से वर्कबुक चुनता हूँ। तो मैंने ये वर्कबुक ली है, तो वर्कबुक के जितने भी Event हैं वो यहाँ पे आपको नज़र आएंगे कि हम जब वर्कबुक, कोई भी वर्कबुक ओपन करें, मैंने यहाँ पे जैसे ही वर्कबुक लिया तो ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट ये प्राइवेट सब रूटीन इसका जनरेट होके आ रहा है, हमने नहीं लिखा है, खुद ब खुद आया है। तो ये जैसे ही वर्कबुक ओपन हो तो क्या Event प्ले हो, वो Event सारे हमारे यहाँ पे नज़र आएंगे। सीट कैलकुलेट हो या फिर सीट में कुछ चेंजमेंट हो जाए या सीट डीएक्टिवेट हो या कोई सीट एक्टिवेट हो, रो सेट कंप्लीट हो जाए, वही Event हम यहाँ से चुन सकते हैं और वहाँ पे उसकी कोडिंग लिख सकते हैं कि जब जैसे ही कोई वर्कबुक ओपन हो तो जो सीट डीएक्टिवेट हो तो क्या मैसेज आए, या फिर हम Event लिखना चाहें सीट के ऊपर तो हम सीट के ऊपर जाएंगे और यहाँ से भी हम Event ले सकते हैं। हम यहाँ पे चुन लेंगे वर्कशीट और वर्कशीट के अंदर चेंज वर्कशीट या फिर ओपन वर्कशीट। तो वर्कशीट सिलेक्शन चेंज के अंदर हमारा डीएक्टिवेट का आ जाए या सीट एक्टिवेट का आ जाए, यहाँ भी आपको बहुत सारे Event यहाँ पे देखने को मिलेंगे, है ना। इसको भी मैं एक बार डीएक्टिवेट का कर लेता हूँ कि जैसे हम कोई सीट को एक्टिवेट करें या डीएक्टिवेट करें तो क्या फ़र्क पड़े। और सेम हमने डीएक्टिवेट सीट का देखो, हमने सीट को डीएक्टिवेट करना है यहाँ पे, राइट। इसको मैं एक बार हटा देता हूँ यहाँ से, और मैंने वर्कबुक के अंदर भी ये देखो यहाँ पे सीट डीएक्टिवेट किया है कि जब वर्कबुक ओपन हो या चेंज हो तब जो Event प्ले होगा वो, और सीट के ऊपर हमने लगाया है ये Event प्ले होगा वो, दोनों में क्या फ़र्क है। ये फ़र्क देखो मैं आपको बताता हूँ। इधर मैं लिख देता हूँ कि भाई जब वर्कशीट हमारी डीएक्टिवेट हो तब हमारा Event प्ले और मैसेज बॉक्स आ जाए, उसके अंदर हो जाए हेलो, और जो वर्कबुक के अंदर हमने लिखा है इसके अंदर हम लिख देते हैं मैसेज बॉक्स, मैसेज बॉक्स के अंदर यहाँ मैसेज दे देते हैं बाय। अभी यहाँ पे देखो हमारे पास एक ही वर्कशीट है, हम एक नई वर्कशीट लेते हैं। जैसे ही वर्कशीट हमने नई ली है, यानी कि यानी ये पहले वाली वर्कशीट डीएक्टिवेट हुई है, तो ये हेलो का मैसेज आया। हेलो हमने कहाँ पे लिखा था, हमने वर्कशीट के अंदर लिखा था। ओके करते हैं, दूसरा मैसेज आ गया बाय बाय का। ये हमने कहाँ पे लिया था, वर्कबुक के अंदर लिया था। तो यहाँ पे हमने जैसे दूसरी वर्कशीट के ऊपर आ गए तो हमारे पास दोनों मैसेज चल गए, चल गए ना। अब फिर से वापस से हम फर्स्ट सीट में जाते हैं तो यहाँ पे सिर्फ बाय बाय का मैसेज चला। देखो ओके करेंगे, सिर्फ एक मैसेज चला। यहाँ पे आते हैं सीट दो में, देन पहले हेलो का आया फिर बाय बाय का आया। यहाँ पे दोनों मैसेज चल रहे हैं। तो समझ में आया कुछ क्यों?
क्योंकि जब हमने सीट पे लगाया था तो वो Event ओनली उस पर्टिकुलर सीट पे ही प्ले होगा, वो सिर्फ इसी सीट के ऊपर प्ले होगा, एक सीट के ऊपर। जैसे ही हम यहाँ से इसको ओके करके सेकंड सीट पे आएंगे, इसको बाय करेंगे एक सीट नंबर सीट को, देन इसी पे वो प्ले होगा, दूसरी वाली पे नहीं हो रहा है। समझ गए ना, क्योंकि हमने उसको इस सीट के ऊपर लगाया Event को। और वर्कबुक के ऊपर जो लगाया है हमने, उसका मतलब है उस वर्कबुक के अंदर जितनी भी सीट्स होंगी, वो कोई भी सीट डीएक्टिवेट होती है तो वो मैसेज या वो, वो Event सभी सीट्स के ऊपर प्ले होगा। तो इसलिए ये बाय बाय वाला सभी सीट्स पे, दोनों सीट्स पे प्ले हो रहा है और ये वाला सिर्फ एक ही सीट के ऊपर प्ले हो रहा है। सेम कोडिंग हम सीट नंबर दो पे करते हैं। यहाँ पे मैं फिर से वर्क सीट चुनता हूँ और इसके अंदर में हम चुन लेते हैं फिर से डीएक्टिवेट का, कि जब ये डीएक्टिवेट हो तब क्या मैसेज बॉक्स आए। यहाँ पे हम कर देते हैं एम एस जी बॉक्स और इसके अंदर हम प्ले कर देते हैं वेलकम, राइट। अब देखते हैं यहाँ पे हम चलते हैं सीट दो पे, तो दो Event प्ले होने चाहिए। कौन कौन से, क्योंकि एक तो हमने इस पे लगाया था हेलो का और एक वर्कबुक पे लगाया था बाय बाय का, ये दो प्ले होंगे, है ना। चलते हैं इसके ऊपर, देखो पहले हेलो का आया और फिर बाय बाय का आया, ओके। अब इस पे जाएंगे वन पे, तब भी दो Event प्ले होंगे, तब पहले वेलकम का और फिर बाय बाय का। चलते हैं यहाँ पे, तो क्या आया, वेलकम का, ये इसको हमने इसी टू पे लगाया था, ओके, और बाय बाय का वर्कबुक के ऊपर लगाया था, ओके। तो इस प्रकार से थोड़ा सा मैंने आपको बढ़ाया, जिसके अंदर मैंने आपको फाइल हैंडलिंग और Events को रन करना बताया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ अलग एग्जाम्पल के साथ आपको समझाएंगे। इस प्रकार से धीरे-धीरे हम एडवांस की तरफ बढ़ते चले जाएंगे, राइट। आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।